नमस्कार, Capital TV Bihar देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ आत्मजा। तेजस्वी यादव जाएंगे जेल, लालू यादव भी जाएंगे जेल, जितने भी भ्रष्टाचारी हैं उनको जेल भेजने का काम किया जाएगा। यह सारी बातें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज काराकाट में कही है। दरअसल आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी काराकाट में जनसभा को संबोधित कर रहे थे और इस दरमियान उन्होंने फिर से एक बार भ्रष्टाचार को मुद्दा बनाते हुए कहा है कि जब उनकी सरकार बन जाएगी तो तेजस्वी यादव और laluprasadyadav, इसके साथ ही जो भी लोग भ्रष्टाचार कर रहे हैं उनको जेल भेजने का काम किया जाएगा। तो आइए इस मुद्दे पर बातचीत करते हैं। हमारे साथ मौजूद है senior journalist Saroj Singh ji. Sir, आपका बहुत बहुत स्वागत।
जी धन्यवाद।
सर, क्या हुआ अचानक से फिर से नरेंद्र मोदी को अचानक से भ्रष्टाचार को मुद्दा क्यों बनाने की, की जरूरत पड़ गई और वह तेजस्वी यादव को जेल भेजने की बात क्यों कह रहे हैं?
देखिए, बहुत बड़ी बात कह दी प्रधानमंत्री ने, और जो लोग अभी दबे जुबान से बोल रहे थे कि चुनाव के बाद क्या होगा, क्या नरेंद्र मोदी अगर दोबारा पीएम बन जाते हैं तो लालू प्रसाद और तेजस्वी यादव के खिलाफ जो मामले हैं उसमें तेजी आ जाएगी, क्या होगा नहीं होगा। तो आज प्रधानमंत्री ने एक इशारा कर दिया, जैसा आपने खुद कहा कि उन्होंने एक बात रखी कि जो नो-, जमीन के बदले नौकरी वाला जो मामला है उसमें जो लोग हैं वो उनका जेल जाने का काउंटडाउन शुरू हो गया है। इशारा साफ था, सब लोग समझते हैं कि वो लालू प्रसाद और तेजस्वी यादव की बात कर रहे हैं। तो ये एक बयान समझिए कि अभी जो चुनाव हो रहा है, अब अंतिम चरण का चुनाव बचा हुआ है, आज, अम, ये पोलिंग हो रही है सातवें चरण के लिए, तो ये सारी चीज़ें प्रभावित करेगी। अभी भी चुनाव में दो चार घंटे बचे हुए हैं, तो ये चरण तो प्रभावित हो ही रहा है, लेकिन जो अगला चरण है उस पर लगता है कि प्रधानमंत्री ने एक मुद्दा सेट कर दिया आज कि जो भ्रष्टाचारी लोग हैं उनको जेल जाना पड़ेगा, और साफ-साफ इशारा लालू प्रसाद और तेजस्वी यादव की तरफ था।
सर, तो नौकरी के बदले जमीन घोटाले की बात जो नरेंद्र मोदी कह रहे हैं उसमें तो लालू यादव का नाम शामिल है, लेकिन उससे तेजस्वी को कितना नुकसान हो सकता है?
बहुत बड़ा नुकसान होगा। बिहार में विधानसभा चुनाव होने हैं अगले साल, और अगर जेल जाते हैं, जैसा कि प्रधानमंत्री ने कहा कि काउंटडाउन शुरू हो चुका है, तो इसका मतलब सब लोग समझते हैं कि क्या है काउंटडाउन का मतलब। अगर कहीं तेजस्वी यादव को अंदर जाना पड़ा, लालू यादव तो कई दफ़ा आ जा चुके हैं, लेकिन तेजस्वी यादव अगर पहली बार जेल चले जाते हैं तो इसका बहुत बड़ा प्रभाव विधानसभा चुनाव पर भी पड़ेगा। कैसा प्रभाव पड़ेगा, किसको फायदा होगा, किसको नुकसान होगा, वो तो वक्त बताएगा, लेकिन इसका प्रभाव पड़ना विधानसभा के चुनाव में तय है। और विधानसभा की बात तो अभी आगे है, लेकिन जो अंतिम चरण का चुनाव हो रहा है बिहार में, उस पर भी प्रधानमंत्री के इस इशारे का बहुत बड़ा असर पड़ने वाला है।
सर, इस भाषण में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक खास ग्रुप को टारगेट किया है। उन्होंने कहा है कि युवा वोटर जो फर्स्ट टाइम वोटर्स है उनको सतर्क रहने की जरूरत है कि वह सोच समझ कर वोट करें। तो क्या लगता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस बात से वाकिफ है कि बिहार में जो युवा वोटर्स है उनका रुझान कहीं ना कहीं तेजस्वी यादव की तरफ है?
अ, निश्चित तौर पर जो रोजगार वाला मामला था उसको लेकर कहीं ना कहीं से युवाओं का रुझान एक है तेजस्वी यादव के खिलाफ, के पक्ष में। लेकिन जो एक भ्रष्टाचार को अब मुद्दा बना दिया, देखिए प्रधानमंत्री ने और कोई बात नहीं की, भ्रष्टाचार को केंद्र में रखा कि भ्रष्टाचार मुद्दा है और जिस तरह से जमीन और नौकरी का कनेक्शन बना है उसमें जो जो लोग हैं, उन्होंने लालू तेजस्वी का तो नाम लिया ही और बहुत सारे नेताओं का नाम लिया जो भ्रष्टाचार में लिप्त हैं, उनको जेल जाना पड़ेगा। ये उन्होंने गारंटी दी, जो वो बोलते हैं ना कि मोदी की गारंटी है, तो मोदी की गारंटी है कि जो भ्रष्टाचारी हैं वो सलाखों के भीतर होंगे और इशारा साफ साफ लालू प्रसाद और तेजस्वी यादव के लिए उन्होंने किया। एक और भविष्यवाणी कर दी उन्होंने, उन्होंने कहा कि चार तारीख के शाम होते होते, चार जून के शाम होते होते कांग्रेस आरजेडी वाले कहेंगे कि कांग्रेस ने मेरा लुटिया डुबो दिया। इसके अलावा जो कांग्रेस के लोग हैं वो मल्लिकार्जुन खड़गे पर हार का ठीकरा भी फोड़ देंगे। मतलब दो भविष्यवाणी एक साथ उन्होंने कर दी। तो दो बड़ी बातें कह दी, एक तो कांग्रेस और राजनीति के रिश्तों का, और दूसरा सबसे बड़ा जो मामला था वो लालू और तेजस्वी को लेकर कि इनको जेल जाना पड़ेगा। ये एक बहुत बड़ा ऐलान है और एक इशारा है कि आगे बिहार में क्या होने वाला है।
सर, जैसा कि विपक्ष की तरफ से हमेशा इस मुद्दे को उठाया जाता है कि सत्ता का दुरुपयोग भाजपा करती है और विपक्ष को खत्म करने की कोशिश करती है, तो अब जब नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर से यह बात उठा दी है तो इसके बाद से विपक्ष का क्या रिएक्शन होगा?
हम वही कह रहे हैं ना आत्मजा जी की जो ये बात आज हुई है, प्रधानमंत्री ने खुद कहा है, वो भी पब्लिक मीटिंग में कहा है, इसका मतलब है कि जो चुनाव होने वाला है, एक तारीख को जो वोटिंग होगी उस पर इसका असर पड़ेगा और सबसे बड़ा असर विधानसभा जब बिहार में होंगे तो उस पर इसका असर पड़ेगा कि क्या सही मायनों में तेजस्वी यादव दोषी थे, उनको जेल भेजा गया, या फिर आप जैसा बोलते हैं कि एक जाति हुई किसी के साथ, सरकार पक्षपात कर रही है, इसका फैसला तो जनता करेगी। लेकिन जो इशारा आज प्रधानमंत्री ने कर दिया ये बिहार के सियासत के लिए एक बहुत बड़ी बात है और इसका असर लास्ट फेज के चुनाव में और बिहार विधानसभा चुनाव की जो तैयारियां हो रही है उस परिप्रेक्ष्य में बहुत बड़ा पड़ने वाला है।
सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो देखिए, बिहार में आज छठे चरण के वोट पड़ रहे हैं और अक्सर ऐसा देखा जाता है कि जिस दिन वोट पड़ता है उसके एक दिन आगे या वोटिंग के दिन ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बिहार में होते हैं। और आज फिर से एक बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी काराकाट में जनसभा को संबोधित कर रहे थे और इस दौरान उन्होंने एक बड़ी गारंटी दी। उन्होंने कहा कि जो भी भ्रष्टाचारी हैं, चाहे वो तेजस्वी यादव हो, लालू प्रसाद यादव हो या फिर और बड़े लोग हो, उन पर बड़ी कार्रवाई की जाएगी और यह मोदी की गारंटी है। और इस बार उन्होंने फिर से भ्रष्टाचार के मुद्दे को उठाया है। तो आपको क्या लगता है कि आने वाले चुनाव पर और इसके बाद विधानसभा चुनाव पर इसका क्या कुछ असर देखने को मिलेगा? आप कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करें और आगे के तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहे Capital TV Bihar. धन्यवाद।